नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। supreme court के चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ साहब ने एक ऐसा फैसला सुनाया, एक ऐसा काम किया है जिससे हिंदुस्तान में ये Pakistan परस्त नेताओं, सेपरेटिस्ट, अलगाववादियों और टुकड़े टुकड़े गैंग की पूरी हवा निकल गई है। supreme court के अंदर article 370 पे जो मोदी सरकार ने फैसला लिया उसके खिलाफ सुनवाई चल रही है। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच पिछले 15 दिनों से लगातार इसकी सुनवाई कर रहा था, लेकिन एक ऐसा खुलासा हुआ कि ये जो I N D I A के एक बड़े नेता, जो supreme court के एक वकील भी हैं, Kapil Sibal, वो चारों खाने चित, वो कोर्ट के सामने अजीबोगरीब दलील देते रह गए, लेकिन टस से मस नहीं हुए चीफ जस्टिस, और ये कहा कि अपने क्लाइंट्स जिसके लिए आप यहां पे आर्ग्यू कर रहे हो उसे माफीनामा देने कहो। क्या है ये मसला और किस तरह का यह मुल्क है जिसे आप सुनेंगे समझेंगे तो आपको लगेगा कि ये डेमोक्रेसी, ये पूरा कानून तंत्र और Kapil Sibal जैसे लोग ये क्या देशद्रोहियों को बचाने के लिए खड़े हैं। शुक्र है कि कुछ लोगों ने supreme court को बताया कि जो article 370 के खिलाफ supreme court में जो सुनवाई हो रही है, इसका जो मुख्य पिटिशनर है वो तो Pakistan का बहुत बड़ा दलाल है। और आप देखिए इस मुल्क को, ये शख्स जो संसद के फैसले के ऊपर supreme court पहुंचा वो खुद एक सांसद है। सिर्फ सांसद ही नहीं है, उसके इंट्रोडक्शन के बारे में जो मीडिया पे बताया गया, in May 2019 after winning he reached the Lok Sabha. He is currently a member of Consultative Committee, Department of Food and Public Distribution, Ministry of Consumer Affairs. Prior to this, he was, he has been, prior to this, he has been a member of two parliamentary committees. कौन है ये शख्स जिसके लिए Kapil Sibal supreme court में आर्ग्यू कर रहे हैं? क्या ये चाह रहा है? ये चाह रहा है कि article 370 जिस तरह से विड्रॉ किया गया उसको वापस इंप्लीमेंट कर दिया जाए।
जम्मू कश्मीर में अलग संविधान बने, अलग झंडा हो और कई सारी चीजें। लेकिन एक खुलासा हो गया कि जिस शख्स की पैरवी वो कर रहे हैं Kapil Sibal, ये तो खुलेआम Pakistan जिंदाबाद के नारे लगाता है। ये तो खुलेआम कहता है कि अगर Pakistan को कोई एक गाली देगा हम दस गाली देंगे, और वो चुनाव भी जीत जाता है। इस शख्स का नाम है Akbar Lone. ये अब्दुल्ला की पार्टी National Conference का एक लीडर है और वर्तमान में एक सांसद भी है। तो इसके खिलाफ एक पिटीशन डाला गया जिसमें बहुत सारी जानकारियां दी गई। क्या बताया गया? At a rally in Kupwara on March 23rd, 2019, he said, I will give 10 abuses to those who abuse Pakistan one time. He said that our neighbor Pakistan is a Muslim country. May they be happy, populate and be successful. Whatever abuses Pakistan, whoever abuses Pakistan, if someone abuses one, I will give him 10 abuses. His elder son Hilal Lone has already been arrested under UAPA, the Unlawful Activity Prevention Act. Hilal is also the leader of National Conference. ये मार्च 2019 की कहानी है। ये खुलेआम पब्लिक rally में कह रहा था और उसके बाद चुनाव होता है और ये चुनाव जीत करके संसद पहुंच जाता है। और संसद में पहुंचने के बाद article 370 हटाया जाता है तो उसकी छटपटाहट देखिए। और ये छटपटाता क्यों है? ये कोई लीडर नहीं है, ये Pakistan का दलाल है, ये कहने में कोई गुरेज नहीं है। अब एक और खुलासा हुआ इसके बारे में। When Jaish Mohammed JEM terrorist attacked Sunjuwan army camp in Jammu in February 2018, the very next day during its discussion in the Jammu and Kashmir Assembly, Akbar Lone raised a slogan of Pakistan Jindabad. Not only this, he justified his action even later. इसके पहले ये विधानसभा में भी था और वहां जब आर्मी कैंप के ऊपर हमला होता है, ये Pakistan जिंदाबाद के नारे लगाता है असेंबली के अंदर। और यही बात एक affidavit के जरिए रूट्स इन कश्मीर नाम के एनजीओ ने कोर्ट में पेश किया तो इनकी कलई खुल गई। और जैसे ही ये बातें सामने आई, chief justice of India Chandrachud साहब और साथ में बैठे चार चार supreme court के जज हक्का बक्का कि भाई कैसे शख्स को, जिस शख्स को जेल के अंदर होना चाहिए। मैं आपको बता दूं, अभी हाल में ही अमेरिका के अंदर एक शख्स को सिर्फ इसलिए जेल में डाल दिया गया, 18 साल की सजा मिली है उसे, वो इसलिए क्योंकि वो प्लान कर रहा था, बातचीत कर रहा था, योजना बना रहा था आईएसआईएस ज्वाइन करने का। उसने ज्वाइन नहीं किया, कोई घटना को उसने अंजाम नहीं दिया, 18 साल की सजा हो गई और ये महाशय संसद के अंदर बैठे हुए हैं। और Kapil Sibal को देखिए, Kapil Sibal के सामने जब यह मसला आया तो वो बौखला गए, क्योंकि, क्योंकि तुषार मेहता साहब ने साफ-साफ कहा कि इस शख्स की सुनवाई नहीं हो सकती है my Lord. सरकारी वकील हैं, उन्होंने अच्छा खासा समय लिया और यह कहा कि Kapil Sibal से यह कहा जाए कि जिसके लिए वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो एक माफीनामा दे, वो कहे कि वो हिंदुस्तान के संविधान में भरोसा रखता है, हिंदुस्तान की सॉवरेंटी, हिंदुस्तान की अखंडता में वो विश्वास करता है, वो हिंदुस्तान को इस तरह से ट्रीट ना करे, ये कोई फॉरेन कंट्री है। अब Kapil Sibal की सिट्टी पिट्टी गुम, जज साहब लोग भी नाराज, वो बोल रहे कि भाई ये बात तो बिल्कुल अनएक्सेप्टेबल है। अब Kapil Sibal तो Kapil Sibal, उन्होंने घुमाना फिराना शुरू किया, भाई सीधे सीधे माफी मंगवाओ। अब उन्होंने क्या कहा, Sibal said one cannot be a Lok Sabha member without following the constitution. The affidavit says that he will abide by the constitution of India. He will have to take this oath before entering the Lok Sabha. अब इन्होंने कह दिया कि देखिए बहुत पुरानी बात हो गई, पता नहीं कब बोला, क्या बोला, नहीं बोला, लेकिन जो कुतर्क देखिए कि लोकसभा में अगर कोई आदमी पहुंचता है और वहां जो उसने ओथ लिया है उसका मतलब है कि वो हिंदुस्तान के इसमें ये करने की कोशिश करता है, लेकिन इससे सेटिस्फाइड नहीं हुए चीफ जस्टिस साहब। चीफ जस्टिस ने सुना और कहा, tomorrow ask him to file one page affidavit, that is all that is needed. Chief justice ने उन तमाम लोगों का मान बढ़ाया है। हिंदुस्तान की करोड़ों जनता जो इस सिस्टम में विश्वास रखती है उसका भी मान बढ़ाया है कि ऐसा शख्स जो हिंदुस्तान को एक अखंड भारत नहीं समझता हो, जो Pakistan की दलाली करता हो, Pakistan जिंदाबाद कहता हो, जो आतंकियों के साथ उसके समर्थन में खड़ा हो, जो लोगों को हथियार उठाने के लिए प्रेरित करता हो, उससे तो कम से कम यह माफीनामा तो जरूरी है। और Kapil Sibal साहब कम से कम 15-20 मिनट तक घुमाते रहे चीजों को उलट पुलट कि हमें मालूम नहीं था, ये पुरानी बात हो गई, रिकॉर्ड में नहीं है, स्पीकर बीजेपी का था, तमाम तरह की चीजें। लेकिन सरकारी वकील तुषार मेहता पीछे हटने वाले नहीं थे। उन्होंने कहा कि भाई affidavit सिर्फ ऐसा नहीं चलेगा, affidavit ऐसा होना चाहिए जिसमें वो भारत की संविधान के प्रति अपनी आस्था तो व्यक्त करे ही, हिंदुस्तान की अखंडता पे भी वो अपना आस्था दिखाए और ये भी अपने affidavit में लिखे कि वो किसी भी सेपरेटिस्ट या आतंकवादी टेररिज्म की गतिविधियों को कंडेम करता है। अब उसने affidavit मांगने को तैयार हो गए। Kapil Sibal रेड फेस्ड, ऐसा झटका उनको लगा, उनको लगा कि ये सारी बातें नहीं उठेगी। आप जिस व्यक्ति के लिए खड़े हो रहे हो कम से कम उसके बारे में तो आपको मालूम होना चाहिए था Kapil Sibal साहब। और ये जाते हैं कहां, ये कौन है Kapil Sibal? काला कोट उतरते ही खादी पहन लेते हैं और I dot N dot D dot I dot A, ये इंडिया अलायंस वाले के मीटिंग में मुंबई में पहुंच गए थे ये। तो आप देखिए कि किस तरह से तार पे तार जुड़ता चला जा रहा है। एक Pakistan की दलाली करने वाले लीडर के लिए आप article 370 को वापस लागू करवाने के लिए कोर्ट में पिछले 15 दिनों से पता नहीं कितने घंटे दलील पेश कर रहे हैं आप। यह जानकारी अगर हुई कि यह शख्स आतंकवादियों के साथ है, सेपरेटिस्टों के साथ है, यह Pakistan जिंदाबाद कहता है, यह कहता है कि Pakistan को अगर कोई गाली देगा तो हम उसे 10 गालियां मैं दूंगा, ऐसे शख्स के केस को इसने लिया तो आखिर क्यों लिया? ये बड़े सवाल हैं। ये कहने से काम नहीं चलेगा कि वकालत हमारा प्रोफेशन है, वकालत के अंदर हम किसी को भी डिफेंड करें, ये हमारे प्रोफेशनल ये में आता है। अगर प्रोफेशन प्यारा है तो ये जो पॉलिटिक्स, ये जो राजनीति जिसमें पता नहीं सोरोस का पैसा लग रहा है, चीन का पैसा लग रहा है, पता नहीं कहां कहां से क्या हो रहा है, क्योंकि एक से एक खुलासे होते चले जा रहे हैं।
उसको भी तो ध्यान रखना पड़ेगा। Kapil Sibal भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बहुत बड़े एसेट बनते चले जा रहे हैं। इन्होंने जम के अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि मंदिर का विरोध किया था कोर्ट के अंदर। इन्होंने ही कहा था कि माय लॉर्ड, किसी भी तरीके से 2019 के चुनाव से पहले इसका फैसला नहीं आना चाहिए, इसका राजनीतिक इस्तेमाल कर लिया जाएगा। यह हर बार हिंदू हिंदुत्व और उसकी आस्थाओं पर चोट पहुंचाने वालों के साथ खड़े होते हैं। इंडिया अलायंस के ऊपर बड़ा सवाल होगा, लेकिन एक बात की तारीफ करनी पड़ेगी, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने करोड़ों हिंदुस्तानियों की बात सुनी है और ये जो फैसला लिया है वो काबिल तारीफ है। आप देखते रहिए Capital TV, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।